नमस्कार and welcome you all to study IQ। मैं हूं prashant dhawan. नाउ दुनिया भर में जो मेजर बड़े देश हैं इनसे हमेशा एक जानवर एसोसिएटेड रहता है, एक आप कह लीजिए उस कंट्री की पहचान रहती है। फॉर एग्जांपल यूएसए के लिए नेशनल बर्ड ईगल, इंडिया के लिए इंडिया का national animal the royal Bengal tiger, और रशिया के लिए है द रशियन बेयर। और आज के समय रशियन बेयर बहुत ज़्यादा गुस्से में है और इसका रीज़न आप सबको पता होगा। हाल ही में तजिकिस्तान के चार नागरिक जो आईसिस को बिलोंग करते थे, ये गए मॉस्को में, रशिया की कैपिटल मॉस्को में, और डेढ़ सौ के आसपास लोगों को मार डाला। जो अब मृतकों का आंकड़ा है डेढ़ सौ के आसपास पहुंच चुका है। और जिस तरीके से इनोसेंट रशियंस को मारा गया, मास शूटिंग हुई है, सीधा ए के सेवेंटी फोर असॉल्ट राइफल से बेगुनाहों को बिना वजह मारा गया। और जो वीडियो सामने आई है इस अटैक की ना, ये सब देखकर यूएस, फ्रांस, जापान समेत कई कंट्रीज को इस अटैक की निंदा करनी पड़ी, क्योंकि आप जस्टिफाई नहीं कर सकते ये अटैक। और हालांकि यहाँ पे मैं ये कहूँगा, इंडिया ने सबसे पहले इस अटैक की निंदा करी थी, बाकी पश्चिमी कंट्रीज थोड़ा सा लेट हो गए, मगर अटैक इतना बड़ा था कि अब इनको भी कहना पड़ा कि हम रशियन लोगों के साथ खड़े हैं। नाउ आप इमेजिन कर सकते हैं कि व्लादिमीर पुतिन आज के समय कितना गुस्सा होंगे। पुतिन ने अपनी स्पीच में कैटेगोरिकली ये कहा है कि जो भी आतंकवादी मार रहे थे मासूम लोगों को, चारों आतंकवादियों को पकड़ लिया गया है। जी हाँ, और रशिया ने कई सालों बाद मौत की सज़ा का जो प्रावधान है इसको रिवाइव किया है। नहीं तो रशिया में मौत की सज़ा ख़त्म कर दी गई थी, मगर ये जो अटैक हुआ है ना, ये देखने के बाद ये कह रहे हैं कि नहीं, मौत की सज़ा वापस लानी होगी। और पुतिन का गुस्सा ना, सब लोग कह रहे थे कि दो कंट्रीज पे जा सकता है, एक तो यूक्रेन, क्योंकि पुतिन ने एक हिंट ये भी दिया कि जिस तरीके से ये आतंकवादी आए हैं रशिया में, हो सकता है कि यूक्रेन ने इनको एक विंडो दी हो, ये पुतिन का मानना है। दूसरा कंट्री देखिए जो पुतिन को देख के बहुत डर रहा था, वो है तजिकिस्तान। यहाँ पे आप देख पाओगे ये एशिया का मैप, ये हमारा प्यारा भारत, और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है तजिकिस्तान, एक मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है तजिकिस्तान। और यहीं से चार लोग आए थे जिन्होंने मॉस्को में अटैक किया और इनोसेंट लोगों को मारा। नाउ तजिकिस्तान के जो प्रेसिडेंट हैं आज के समय, वो व्लादिमीर पुतिन को कह रहे हैं कि देखिए, जिस तरीके से आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता, आतंकवाद की कोई नेशनैलिटी भी नहीं होती, आप इन आतंकवादियों को तजिकिस्तान से जोड़कर मत देखिए, हमारा इनसे कोई रिलेशन नहीं है। तो तजिकिस्तान को पता है कि मॉस्को में रशियंस में आज के समय बहुत आक्रोश होगा। बाय द वे मैं आपको बता दूं, सिंस तजिकिस्तान एक टाइम पर यूएसएसआर का पार्ट हुआ करता था, आज भी ना तजिकिस्तान के जो लोग हैं इनको आसानी से एक पासपोर्ट के जरिए ही एंट्री मिल जाती है रशिया में। कोई बड़ी बात नहीं है कि कल को इनकी जो एंट्री है ये भी रोक दी जाए, क्योंकि जो ये अटैक है ना, मैं वीडियोस देख रहा था रशिया की, लोग रो रहे हैं, लोग सदमे में हैं। रशियन एम्बेसी दुनिया भर में जो है उनके फ्लैग नीचे करे गए हैं। ये अटैक रशिया कई सालों तक नहीं भूलने वाला। और इस वक्त यूएस, यूके, बाकी जो पश्चिमी देश है उनका सबसे बड़ा डर ये है कि अब रशिया एक बड़ा आक्रमण कर देगा यूक्रेन पर। अब तो बस रशियन जो बॉम्बर्स हैं ये लगातार बॉम्बिंग स्टार्ट कर देंगे पूरी यूक्रेन की, और ये हो भी रहा है। एज ऑफ नाउ जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त पूरे यूक्रेन पर एक एयर अलर्ट इशू कर दिया जा चुका है। रशियन बॉम्बर्स इस वक्त मंडरा रहे हैं यूक्रेन पर, हैवी बॉम्बिंग चल रही है। और इसी बीच न्यूज़ पता है क्या आती है, मैं आई मीन मैं शॉक्ड था जब सबसे पहले मैंने इसकी हेडलाइंस पढ़ी, बट ये भी हो रहा है आज के समय। रशिया जब लगातार अभी अटैक कर रहा है यूक्रेन पर, अचानक से क्या होता है कि एक रशियन मिसाइल बिल्कुल पोलैंड के एयर स्पेस को वायलेट करके गिरता है। आप इमेजिन कर सकते हैं कितनी बड़ी बात है। मैं वैसे आपको बता दूं जिन लोगों को नहीं पता, पोलैंड एक नेटो कंट्री है। इससे पहले आपको याद होगा जब एक नेटो कंट्री पे एक मिसाइल गिरा था, बाद में पता लगा था कि वो मिसाइल एक्चुअली यूक्रेन का है। इस केस में ये एक जेन्युइन रशियन मिसाइल था। पोलैंड की एयरफोर्स प्रॉपरली एक्टिवेट हो गई थी, वो तैयार थे। और ये सब देख करना पूरी दुनिया नर्वस इसलिए हो गई थी क्योंकि रशिया की तरफ से काफ़ी बार ये स्टेटमेंट्स आ चुकी है कि पोलैंड है यूरोप का हाइना और वर्ल्ड वॉर थ्री जब स्टार्ट होगी उसका मेन कारण पोलैंड ही बनने वाला है। यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल नवंबर तीन 2023 का आर्टिकल है। मैंने उस टाइम जब पढ़ा था तब से लेकर अब तक ये मेरे माइंड में पता नहीं क्यों ये आर्टिकल छपा हुआ है। The hyena of Europe, Vladimir Putin के जो एक बहुत ज़्यादा करीबी इनके लीडर हैं दिमित्री मेदवेदेव, जो इससे पहले रशिया के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं लंबे समय तक, प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं एक्चुअली, इन्होंने ये बात कही थी कि पोलैंड हाइना है यूरोप का, ये लोग इन द फ्यूचर कुछ ऐसा करेंगे जिससे यूरोप में एक बड़ी वॉर स्टार्ट हो जाएगी। और, और उसके बाद जब भी ऐसी न्यूज़ सामने आती है कि पोलैंड ने अक्यूज किया है पुतिन को of violating air space with missile attack और पोलैंड एक नेटो कंट्री है और नेटो का आर्टिकल फाइव एक्टिवेट हो सकता है, तब इमीडिएटली एक कनेक्शन आता है दोनों चीज़ों में। बट अभी मुझे पता नहीं कि एस्केलेशन किस हद तक बढ़ेगी, बट ये बात तो तय है कि रशिया अब बहुत ज़्यादा अग्रेशन से यूक्रेन पे अटैक करेगा। इनकी जो अब जनता है रशिया में, जो थोड़ी बहुत जनता आप कह लीजिए वॉर को लेकर अनसर्टन थी, अब वो भी ना और ज़्यादा नेशनलिस्टिक हो रहे हैं। उनको भी ये बात समझ में आ रही है कि देश खतरे में है, देश पे अटैक हो रहा है, बस करो या मरो, बस जो होता है देखी जाएगी, प्रेसिडेंट के पीछे खड़े हो जाओ और बस देश के लिए कुर्बानी दे दो। तो ये जो एक सेंटिमेंट है ना, ये लगातार रशिया में बढ़ता जा रहा है and I think situation is only going to get worse. और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं कि रशिया हमेशा पोलैंड को ही हाइना ऑफ यूरोप क्यों कहता है, देखिए इसका एक बड़ा रीज़न ये है कि पोलैंड की जो आबादी है ना, उसका बहुत बड़ा परसेंटेज रशियन से नफरत करता है, बहुत बड़ा परसेंटेज। मैं आपको एक सर्वे दिखाता हूँ, ये आपके सामने प्यू रिसर्च सेंटर का सर्वे है, आप इसको देख सकते हैं online, overall opinion of Russia. यहाँ पे आप देख पाओगे कितने देश परसेंटेज के हिसाब से नापसंद करते हैं, इनकी जो आबादी है ये नापसंद करती है रशिया को, कितने देश हैं जिनकी आबादी पसंद करती है। पोलैंड में 90 परसेंट जो आबादी है इनका अनफेवरेबल ओपिनियन है रशिया का, मतलब 90 परसेंट आबादी पसंद नहीं करती। 8 परसेंट आबादी कहती है कि पसंद नहीं है, मगर इतना भी नापसंद नहीं है कि नफरत करे, सिर्फ आठ परसेंट। एक परसेंट आबादी है पूरे पोलैंड में जो रशिया को पसंद करती है, सिर्फ एक परसेंट। कंपैरिजन के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, इंडिया में 57 परसेंट आबादी है इनके सर्वे के हिसाब से जो ओपनली कहते हैं कि हम रशिया को पसंद करते हैं। बाकी 18 से 13 परसेंट के आसपास रशिया को इतना पसंद करते नहीं है। उसके अलावा जो बची हुई परसेंटेज है वो अनडिसाइडेड की कैटेगरी में आती है। तो अब इसका रीज़न क्या है? देखो, रीज़न समझाने के लिए मुझे हिस्ट्री समझानी पड़ेगी कि किस तरीके से यूएसएसआर के अंडर पोलैंड आयरन कर्टन का पार्ट हुआ करता था, पोलैंड पर कम्युनिज्म इम्पोज कर दिया था यूएसएसआर ने। पोलिश लोग ये मानते हैं कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूएसएसआर ने इनके कंट्री को बर्बाद कर दिया था, अब जाके ये डेमोक्रेसी बने हैं, फिर बाद में ये नेटो का पार्ट भी बन गए। तो उसके पीछे बहुत लंबी हिस्ट्री है, मगर अभी के लिए मैं आपको बस कम शब्दों में बता रहा हूँ कि पोलैंड और रशिया के बीच में कितनी टेंशन हैं और यूक्रेन के बाद अगली जो मेजर कॉन्फ्लिक्ट रशिया की हो सकती है वो फिनलैंड के बाद पोलैंड के साथ ही हो सकती है। तो अभी देखिए इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सी डेवलपमेंट सामने आएंगी, मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियोस लाता रहूंगा। और फाइनली आपसे मैं एक क्वेश्चन भी पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि आज के समय करंट प्रधानमंत्री कौन है पोलैंड के? बहुत ही फेमस व्यक्ति हैं यूरोपियन यूनियन में, दुनिया में भी। ये हैं यहाँ पे आपकी options, Donald Trump, Donald Tusk, Tim Allen या फिर नियॉन जॉर्ज। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे कोशिश करूंगा मैं कि उनकी कमेंट को हार्ट दे दूं ताकि बाकी लोग भी सही उत्तर समझ पाएं। और हाँ, आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी, studyiq की अभी सेल चल रही है। ये होली सेल 26 तारीख को मध्य रात्रि में खत्म होने वाली है, तो प्राइसेस अभी बहुत ज़्यादा कम कर दिए गए हैं। ये प्राइसेस बढ़ जाएंगे 26 तारीख के बाद। तो आपके पास अभी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अगर आप upsc की प्रॉपर तैयारी करना चाहते हैं लाइफ में एक बार, तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, इस लिंक पर करिए क्लिक और फिर आपके सामने खुल जाएगा ये page. By the way, studyiq के वेरियस कोर्सेज और भी अवेलेबल हैं फॉर वेरियस एग्जामिनेशंस, ये भी आप परचेज कर सकते हैं। बट इन कोर्सेज को परचेज करते टाइम यूज करिए code P D ten to get the maximum discount possible. आप अगर और कोई कोड यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल लेट्स से यहाँ पे आप देख पाओगे लाइव होली नाम के बहुत सारे कोड यहाँ पे आपको दिख जाएंगे, इनको आप यूज़ करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। You will only get the maximum discount possible by using the code P D ten. So use the code and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.